अगर आपको खून की उल्टी होती है तो मेरी सलाह है कि आपको तुरंत ही डॉक्टर की मदद लेनी चाहिए। इनफैक्ट आपको तुरंत ही किसी न किसी अस्पताल में पहुंचने की ज़रूरत है, क्योंकि खून की उल्टी कुछ उस तरह की समस्या है जो आपको बाहर से तो सिर्फ खून दिखाई देता है, लेकिन अंदर क्या हो रहा है जिसकी आपको बाहर से कोई जानकारी नहीं होती है। मतलब इनफैक्ट खून की उल्टी को हम ज्वालामुखी के समान मान के चलते हैं कि एक जो आपको खून की उल्टी में blood आया वो सिर्फ संकेत हो सकता है कि अंदर ज्वालामुखी उबल रहा है। तो अगर आपको खून की उल्टी होती है तो आपको सबसे पहले मैं सलाह दूंगा कि आपको डॉक्टर से संपर्क करना चाहिए एंड प्रेफरेबली आपको हॉस्पिटल पहुंच जाना चाहिए। मान लीजिए कि आप gastro liver hospital या किसी गैस्ट्रोएंटरोलॉजी सेटअप या उस तरह के सेटअप में पहुंचते हैं जहां पेट पित्त Liver की बीमारियों का इलाज होता है। से फॉर एग्जांपल आप इस सेटअप में आते हैं जो gastro liver hospital है, जो सिर्फ गैस्ट्रोएंटरोलॉजी की बीमारियों का इलाज करता है। आपको खून की उल्टी होती है तो हम क्या करते हैं? हम सबसे पहले आपको इमरजेंसी में लेते हैं। इमरजेंसी में लेने के बाद हम आपको कुछ इंट्रावेनस फ्लूइड चालू करते हैं, आपका ब्लड प्रेशर मॉनिटर करते हुए कि आपका ब्लड प्रेशर कितना कम हो गया है। आपको जो है ना नाक के रास्ते से एक नली जिसे राइल्स ट्यूब पास कर कहते हैं वो पास करते हैं, जाके हम पता लगे कि अंदर खून कितना भरा हुआ है और उस नली के द्वारा खून कितना आ रहा है। नंबर तीन, हम आपको कुछ ऐसे जो है ना ड्रग्स देते हैं जिससे एसिड का फॉर्मेशन कम हो जाए, जैसे पेंटोप्राजोल, रेबेप्राजोल, वो आपको इंट्रावेनस जो है ना फ्लूइड देते हैं। हमारी कोशिश सबसे पहले ये होगी कि आपको स्टेबलाइज किया जाए, आपका ब्लड प्रेशर स्टेबलाइज किया जाए, आपको जो खून की कमी हो गई है उसको कम से कम किया जाए एंड आपको जो ब्लीडिंग हो रही है उसको बंद करने का उपाय किया जाए। अगर आपको खून की ज़्यादा कमी है, आपकी हार्ट रेट बहुत ज़्यादा चल रही है और आपकी अगर सांस में भी दिक्कत खड़ी हो रही है या ब्लड प्रेशर बहुत कम हो गया है, अगर ये चार स्थितियां हैं तो हम वो चाहेंगे कि आपको इंटेंसिव केयर यूनिट या आईसीयू में शिफ्ट किया जाए ताकि आपकी बेहतर मॉनिटरिंग हो हो सके। अगर खून की बहुत कमी है, खून बहुत ज़्यादा निकल गया है, तो आपको ब्लड ट्रांसफ्यूजन की ज़रूरत पड़ेगी। हम कोशिश करेंगे कि आप जितने जल्दी स्टेबलाइज हो जाएं उतने जल्दी ही हम आपको endoscopy के लिए ले सकें, क्योंकि endoscopy ही वो जांच है जिससे हमें ये जानकारी मिलेगी कि आपको खून की उल्टी कहां से आ रही है, वो आपकी क्या रीज़न है जिससे खून की उल्टी हुई, ये खून आपको खाने की नली से आ रहा है, आपको खाने की थैली से आ रहा है या आपके डुओडेनम से आ रहा है। क्योंकि इस खून की जो उल्टी है या ये जो भी समस्या है, इसके निदान के लिए हमें ये जानकारी करने की सबसे पहले ज़रूरत होती है कि जो blood आ रहा है उसका सोर्स क्या है। लेकिन endoscopy के पहले हम जरूर ये चाहेंगे कि आपका ब्लड प्रेशर स्थिर हो जाए, आपकी हार्ट रेट रीजनेबली कंट्रोल हो जाए, आपकी सांस रीजनेबली कंट्रोल हो जाए, और अगर आपको जो blood बहुत कम है तो कुछ blood आपको ट्रांसफ्यूजन हो जाए। जो endoscopy हम इस स्थिति में करते हैं, एक्चुअली ये इमरजेंसी endoscopy होती है। इसमें हम एनेस्थेटिस्ट या क्रिटिकल केयर के जो डॉक्टर हैं उनको भी अपने साथ रखते हैं, ताकि हम जब endoscopy करें तो किसी प्रकार का कोई खतरा उत्पन्न न होने पाए। जहां तक इमरजेंसी endoscopy एक सवाल है, इस तरह के जो सेटअप जैसे gastro liver hospital जैसा सेटअप है, ये सुविधा आपको 24 आवर्स अवेलेबल कराता है। आप रात के 12 बजे भी खून की उल्टी लेके आते हैं तो आप इस स्टेबल करके, अगर 4 बजे भी हमें लगता है कि आपकी वो जनरल कंडीशन स्टेबल है तो हम 4 बजे रात में आपकी endoscopy करते हैं, ताकि हम ये क्लियर कर सके कि खून कहाँ से आ रहा है। हम ये कोशिश कर सके कि जो खून आ रहा है उसको endoscopy के द्वारा उसका निदान किया जा सकता है कि नहीं। हम कोशिश करते हैं कि कहीं ऐसी कोई प्रॉब्लम तो आपको नहीं है जो सर्जन की मदद मांगती है। तो जब हॉस्पिटल आते हैं तो हम इतने काम करते हैं।